हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे लीवर एंजाइम टेस्ट के बारे में कि ये एंजाइम जो है कहाँ पे बनते हैं, इनका काम क्या होता है, अगर इनका लेवल इंक्रीज हो जाता है तो क्या होगा। तो मैं मनीषा स्वागत करती हूँ आपका MLT Education Point पर। स्टार्ट करते हैं लीवर एंजाइम टेस्ट, लेकिन उससे पहले अगर आपने previous lecture liver function test नहीं देखा हो तो सबसे पहले जाके उस वीडियो को देखें, क्योंकि उसमें हमने लीवर, लीवर के फंक्शन, liver function test कौन-कौन से होते हैं ये सब हमने उसमें डिटेल में पढ़ा है। अगर आपने वो वीडियो देख लिया तो आपको बाकी के सारे liver function test अच्छे से समझ में आ जाएंगे। ठीक है, तो हम उसमें बिलीरुबिन कवर कर चुके हैं प्रीवियस लेक्चर में। आज हम इनके एंजाइम टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो ये लीवर एंजाइम कहाँ पे बनते हैं? लीवर सेल के अंदर, जिसे हम कहते हैं हिपेटोसाइट या फिर पेरिनकाइमल सेल। ठीक है, लीवर सेल के अंदर ये एंजाइम बनते हैं। तो ये एंजाइम क्या काम करते हैं? केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप करने का काम करते हैं, केमिकल रिएक्शन को बढ़ाने का काम करते हैं। जैसे बाइल का प्रोडक्शन होता है तो उसमें भी केमिकल रिएक्शन होती है। ठीक है, बाइल का प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? हमारे लीवर के अंदर। हेल्प ब्रेक डाउन फूड, ठीक है, हमारे फूड का ब्रेक डाउन करने में भी ये एंजाइम हेल्प करते हैं। आगे देखते हैं, if your enzyme level are normal so liver are function properly. अगर आपका एंजाइम लेवल जो है वो नॉर्मल है, मतलब कि आपका लीवर जो है वो प्रॉपर फंक्शन परफॉर्म कर रहा है। लेकिन हाँ, केवल इन एंजाइम से ही हम ये नहीं कह सकते कि हमारा लीवर जो है वो ठीक काम कर रहा है। पूरा liver function test में हम करके देखते हैं। Liver function test में जितने भी टेस्ट आते हैं उन सबको करके देखने के बाद हम बोलते हैं कि हाँ, हमारा लीवर ठीक है या नहीं। अभी हम यहाँ पे केवल एंजाइम की बात कर रहे हैं, इसलिए मैंने ये लाइन यहाँ में इसमें इंक्लूड की है। If your liver injured, release enzyme into your blood stream. ठीक है, अगर आपका लीवर खराब हो गया है, आपके लीवर के सेल खराब हो गई है, जैसे किसी बीमारी के कारण हेपेटाइटिस हो गया, अल्कोहलिक लीवर डिसीज हो गया, ठीक है, फैटी लीवर हो गया, लीवर कैंसर हो गया, तो इसके कारण हमारी सेल जो है वो रैप्चर हो जाती है, सेल का डिस्ट्रक्शन हो जाता है। तो अगर सेल का डिस्ट्रक्शन होता है तो इसके अंदर जो एंजाइम प्रेजेंट है वो हमारे ब्लड स्ट्रीम में रिलीज़ करते हैं। इसी कारण एंजाइम का लेवल जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है अगर आपका लीवर ख़राब होता है तो। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से एंजाइम हम आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है SGOT, ठीक है, जिसे हम AST भी कहते हैं। इसका फुल फॉर्म हम आगे डिटर्मिनेशन में बात करेंगे इसके आगे इसकी। SGPT, SGPT को हम ALT भी कहते हैं, और एल्केलाइन फॉस्फेट और गामा ग्लूटामाइल ट्रांसफेरेस। ठीक है, इन इन एंजाइम के बारे में हम आज पढ़ेंगे डिटेल में। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला एंजाइम SGOT और AST।
ट्रांसएमिनेज, ट्रांसएमिनेज एंजाइम जहाँ पे भी पीछे ए ए से आ जाता है मतलब वो क्या है, एंजाइम है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रांसएमिनेज में दो एंजाइम आते हैं, SGOT और SGPT, ठीक है। तो सबसे पहले हम SGOT के बारे में डिस्कस करते हैं। SGOT का फुल फॉर्म होता है सीरम ग्लूटामेट ऑक्जेलो एसीटेट ट्रांसएमिनेज, ठीक है। इस पे स्टार लगा लो क्योंकि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो जितने भी फुल फॉर्म है एटलीस्ट उनको तो आप अच्छे से याद कर ही ले, ठीक है। तो फर्स्ट क्या था हमारा, इसका full form serum glutamate oxaloacetate transaminase, जिसे हम AST भी कहते हैं। AST का फुल फॉर्म होता है एस्पार्टेट एमाइनो ट्रांसफेरेज, ठीक है। तो AST इसका अदर नेम है, तो कई बार एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि SGOT का एक और नाम क्या है, तो AST। इसको आप ऐसे याद रख सकते हो कि जैसे हमारा O है, ठीक है, ये हमारा O है, अब O में से इसको हटा के अपन ऐसा बना देंगे तो S बन जाएगा, और ALT को हम ऐसे, इसे हम ALT कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हटा के हम यहाँ पे P बना देंगे तो क्या बन जाएगा हमारा PT, ठीक है। तो S से आप याद रख सकते हो OT, और इस P से आप L से आप याद रख सकते हो कि PT, ठीक है। ये याद करने का फॉर्मूला है। AST made by liver cells, ठीक है। ये किसके द्वारा बनते हैं, कौन बनाता है इसको, liver cell. If liver cell are damage, AST is increased. यदि हमारी लीवर सेल जो है वो डैमेज हो जाती है, किसके कारण, किसी भी डिसीज़ के कारण, जैसे हेपेटाइटिस हो गया, अल्कोहलिक लीवर डिसीज़ हो गया, ठीक है, लीवर कैंसर हो गया, तो उस कंडीशन में हमारी लीवर सेल डैमेज हो जाती है और ये एंजाइम हमारे ब्लड स्ट्रीम में इनका लेवल इंक्रीज हो जाता है। अगला है AST are different from ALT because this enzyme found in other part of body, ठीक है। यानी कि SGOT यानी कि AST जो है वो ALT से SGPT से डिफरेंट होता है। क्यों? क्योंकि ये हमारी बॉडी के अदर ऑर्गन में भी प्रेजेंट होता है, यानी कि लीवर के अलावा ये और भी ऑर्गन में प्रेजेंट होता है, जैसे हार्ट, मसल्स और किडनी, ठीक है। तो अगर इनमें से कोई सा भी ऑर्गन डैमेज हुआ, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी हमारा SGOT level जो है वो इंक्रीज आ सकता है। जैसे हार्ट अटैक में इंक्रीज आ सकता है, मसल्स इंजुरी में भी इंक्रीज आ सकता है और किडनी डिसीज़ में भी इंक्रीज आ सकता है। तो ये स्पेसिफिक टेस्ट नहीं है लीवर के लिए। तो इसमें क्या होता है कि इन ऑर्गन में अगर कोई भी डिसीज़ हो तो उसमें भी इसका लेवल इंक्रीज आ सकता है। तो हम ये नहीं कह सकते कि SGOT का लेवल इंक्रीज है मतलब कि लीवर में कोई ना कोई डिसीज़ है, इसीलिए डॉक्टर जो है वो पूरा liver function test सजेस्ट करते हैं। If any of this damage SGOT level are increase, ठीक है, अगर इनमें से कुछ भी डैमेज हुआ, कोई सा भी ऑर्गन डैमेज हुआ तो SGOT का लेवल इंक्रीज आ सकता है। मेथड की बात करें हम यहाँ पे कि कौन से मेथड से हम SGOT डिटर्मिनेशन करते हैं, तो उस मेथड का नाम है रिटमान एंड फ्रेंकल मेथड, ठीक है।
तो इसे हम काइनेटिक मेथड भी कहते हैं। इसमें हम सैंपल सीरम लेते हैं, सीरम से ये टेस्ट लगाते हैं। SGOT की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है, तो 5 टू 40 यूनिट पर लीटर इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है। अगर इससे लेवल इंक्रीज आता है मतलब कि आपके हार्ट डिसीज़ हो सकती है, मसल्स इंजरी हो सकती है, किडनी डिसीज़ हो सकती है या फिर लीवर डिसीज़ भी हो सकती है। इतना समझ में आया? आगे देखते हैं प्रिंसिपल इसका क्या होता है। प्रिंसिपल में ये जो AST है कहाँ पे प्रेजेंट है, सीरम में। AST जो है वो एस्पार्टेट से अमाइनो ग्रुप को उठा के कहाँ पे डालेगा, कीटोग्लूट्रेट में। फिर ये क्या बनाएगा इससे, ग्लूटामेट और ऑक्सिलो एसीटेट, ठीक है। अमाइन SGOT जो है वो रिएक्ट करता है किसके साथ, एस्पार्टेट से, यानी कि इसमें से अमाइनो ग्रुप को ट्रांसफ़र करता है कीटोग्लूट्रेट में और फॉर्म करता है ग्लूटामेट ऑक्सिलो एसीटेट। फिर ये ऑक्सिलो एसीटेट जो बना है वो DNPH यानी कि डाईनाइट्रोफिनाइल हाइड्रेजीन के साथ रिएक्ट करता है और two to four dinitrophenyl hydrazone बनाता है, ठीक है। किसकी प्रेजेंस में, LDH की प्रेजेंस में। तो डिफरेंस क्या है, DNPH यहाँ पे हमने लिखा है two to four dinitrophenyl hydrazine और यहाँ पे क्या आ गया two to four dinitrophenyl hydrazone, ठीक है। प्रिंसिपल हमारा हो गया। रिएजेंट में हमें क्या यूज़ में लेना है, तो यहाँ पे दो रिएजेंट होते हैं, L1 और L2। आजकल तो जो है ऑटोमेटिक मशीन आ गई है जिसमें हम एक तरफ रिएजेंट रखते हैं और एक तरफ सैंपल रखते हैं, तो हमें रिजल्ट ऑब्जर्व हो जाता है, स्क्रीन पे शो हो जाता है। लेकिन ये जो किट आती है, हम एनालाइजर से जो टेस्ट लगाते हैं उसमें रेडीमेड किट आती है, उसमें L1 और L2 दो रिएजेंट होते हैं। तो इस L1 में हमारा क्या क्या प्रेजेंट होता है, कीटोग्लूट्रेट, DNPH और LDH। और L2 जो होता है वो बफर होता है और उसमें L एस्पार्टिक एसिड प्रेजेंट होता है, ठीक है। इन दोनों को हम मिला के वर्किंग रिएजेंट बनाते हैं और उस वर्किंग रिएजेंट से हम टेस्ट लगाते हैं। तो इसकी प्रोसीजर क्या होती है वो हम देखते हैं। अब देखते हैं प्रोसीजर। प्रोसीजर में हमें सबसे पहले वर्किंग रिएजेंट बनाना है। वर्किंग रिएजेंट हम कैसे बनाएंगे कि अभी जो हमारे पास दो रिएजेंट थे, एक था L1 और एक था L2। तो ये जो L1 का हम 4 पार्ट लेंगे, मतलब कि 400 माइक्रोलीटर, और L2 का हम लेंगे 1 पार्ट, मतलब कि 100 माइक्रोलीटर। इसको मिक्स करेंगे, हमारा वर्किंग रिएजेंट जो है वो रेडी हो जाएगा। फिर देन आते हैं हम प्रोसीजर पे। प्रोसीजर में हम सबसे पहले दो ट्यूब लेंगे, एक पे डालेंगे टेस्ट और एक पे लिखेंगे ब्लैंक, ठीक है। तो ये जो वर्किंग रिएजेंट हमने बनाया है ये वन वन एम एल हम दोनों में लेंगे। फिर देन डिस्टिल वाटर हम लेंगे ब्लैंक वाली ट्यूब में 100 माइक्रोलीटर और सैंपल जो हमारे पास सीरम है वो हम लेंगे 100 माइक्रोलीटर टेस्ट वाली ट्यूब में। मिक्स करेंगे, इंक्यूबेट करेंगे 1 मिनट के लिए और रीड एब्जॉर्बेंस एट 340 एन एम, ठीक है। 340 एन एम पर एब्जॉर्बेंस को रीड कर लेंगे। <coughs> सॉरी।
उसके बाद हम एब्जॉर्बेंस को एनालाइजर में रीड करके हमारे रीडिंग को निकाल लेंगे। देन आता है SGPT। SGOT हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम बात करते हैं किसके बारे में, SGPT, जिसे हम ALT भी कहते हैं। तो SGPT का फुल फॉर्म क्या होता है, सीरम ग्लूटामेट पाइरुवेट ट्रांसएमाइनेस, जिसे हम ALT भी कहते हैं। ALT का फुल फॉर्म होता है एलिनिन एमाइनो ट्रांसएमाइनेस, इसको भी स्टार लगा लो, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अब SGPT का लेवल जो है वो इंक्रीज क्यों होता है, जब सेल डिस्ट्रक्शन होता है, लीवर सेल का डिस्ट्रक्शन होता है, क्योंकि इन एंजाइम का फॉर्मेशन लीवर के अंदर होता है, लीवर की सेल के अंदर। तो अगर ये लीवर सेल जो है वो डैमेज होगी तो ये हमारे ब्लड में रिलीज हो जाएगा, मतलब इसका लेवल जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो SGPT is specific test for liver than AST। SGPT test जो है वो AST test से लीवर के लिए स्पेसिफिक है। क्यों? क्योंकि AST test हमने देखा था कि AST यानी कि SGOT जो है वो हार्ट में भी प्रेजेंट होता है, किडनी में भी प्रेजेंट होता है, मसल्स में भी प्रेजेंट होता है, तो वो स्पेसिफिक नहीं है लीवर के लिए, जबकि SGPT जो है वो केवल लीवर में और हार्ट में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अगर कोई हार्ट डिसीज हुई, हार्ट अटैक हुआ, तो SGPT इंक्रीज आ सकता है या फिर लीवर डिसीज में। तो SGPT का लेवल किस कंडीशन में इंक्रीज हो सकता है, अगर वायरल हेपेटाइटिस हो, जो कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होता है, हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस बी, इसमें हमारी लीवर सेल जो है वो डिसफंक्शन लीवर का हो जाता है, लीवर सेल का, तो लीवर डिसफंक्शन, ठीक है। Gall bladder inflammation, gall bladder में इन्फ्लामेशन के कारण भी SGPT का लेवल इंक्रीज हो जाता है। हार्ट अटैक में भी SGPT का लेवल इंक्रीज होता है और जॉन्डिस में भी, ठीक है। नॉर्मल वैल्यू इसकी होती है seven to fifty six unit पर लीटर, ठीक है। इसमें नॉर्मल वैल्यू में थोड़ा बहुत वेरिएशन जो है वो हर बुक में होता है, मैं हर बार आपको बताती हूँ, तो ज़्यादा नहीं, यानी कि सेवन की जगह एट हो सकता है, फिफ्टी सिक्स की जगह फिफ्टी फाइव हो सकता है, इतना थोड़ा बहुत वेरिएशन होता है। तो ये हमने देखा SGPT के बारे में। अब हम इसकी डिटर्मिनेशन के मेथड और इसकी प्रोसीजर के बारे में बात करते हैं। तो एस्टिमेशन में हम मेथड देखते हैं कि कौन से यूज़ करते हैं। तो मेथड जो है वो सेम होगी जो SGOT में थी, वही सेम मेथड SGPT में। काइनेटिक मेथड है जिसे हम रिटमान एंड फ्रेंकल मेथड कहते हैं। प्रिंसिपल इसका चेंज है और रिएजेंट चेंज है, बाकी प्रोसीजर जो है वो सेम है। प्रिंसिपल में इसमें क्या होता है कि यहाँ पे क्या होता है, हमारा सैंपल सीरम जिसमें ALT प्रेजेंट है, SGPT प्रेजेंट है, वो क्या करता है, इस एलिनिन में से अमाइनो ग्रुप को ट्रांसफ़र करता है कीटोग्लूट्रेट में और फॉर्म करता है ग्लूटामेट और पाइरुवेट, ठीक है, ग्लूटामेट और पाइरुवेट फॉर्म करता है। फिर ये पाइरुवेट जो है वो इस DNPH के साथ रिएक्ट करता है डाई नाइट्रोफिनाइल हाइड्रेजिन, ठीक है, इसका फुल फॉर्म मैंने पहले बता दिया था। तो two to four DNPH के साथ रिएक्ट करता है in the presence of LDH और two to four DNPH। तो इसमें यहाँ पे क्या आता है, जीन आता है, और यहाँ पे क्या आता है, जोन आता है, ठीक है, ये मैं पहले बता चुकी हूँ SGOT में।
तो ये फॉर्म करता है जो कि रेड कलर का कंपाउंड होता है, ठीक है, रेड कलर का होता है और इसके ऑब्जर्वेंस को हम रीड कर लेते हैं। रिएजेंट हम यहाँ पे दो रिएजेंट यूज़ करते हैं, सम एल वन और L two. L one reagent में हम अल्फा कीटोग्लूट्रेट, डी एन पी एच और एल डी एच लेते हैं और एल टू में प्रेजेंट होता है ट्रीस बफर और एलिनिन, ठीक है, एल एलिनिन जो है इसमें होता है। फिर इस रिएजेंट से हम वर्किंग रिएजेंट बनाते हैं, एल वन और एल टू दोनों को मिक्स करते हैं। फोर पार्ट एल वन का, वन पार्ट एल टू का, यानी कि फोर हंड्रेड ये और, अ, माइक्रोलीटर में, मतलब तो फोर हंड्रेड माइक्रोलीटर ये और हंड्रेड माइक्रोलीटर ये लेंगे और हमारा क्या बन जाएगा, वर्किंग रिएजेंट। अब इस वर्किंग रिएजेंट को हम से हम टेस्ट लगाएंगे, तो यहाँ पे हम दो ट्यूब लेंगे, एक लेंगे टेस्ट और एक लेंगे ब्लैंक। वर्किंग रिएजेंट को हम वन वन एम एल दोनों में डालेंगे, टेस्ट में भी और ब्लैंक में भी। डिस्टिल वाटर इसको हंड्रेड माइक्रोलीटर हम ब्लैंक वाली ट्यूब में डालेंगे और सीरम यानी कि जो हमारा सैंपल है उसको हंड्रेड माइक्रोलीटर हम टेस्ट वाली ट्यूब में डालेंगे। देन मिक्स करेंगे अच्छे से, इंक्यूबेट करेंगे वन मिनट के लिए। फिर इसकी एब्जॉर्बेंस को हम रीड कर लेंगे थ्री फोर्टी एन एम पर, ठीक है। तो ये हमारा SGPT भी कंप्लीट हो गया। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं हमारे तीसरे एंजाइम के पास, एल्केलाइन फॉस्फेट। एल्केलाइन फॉस्फेटेज जिसे हम ए एल पी भी कहते हैं, ये एंजाइम भी लीवर सेल के अंदर बनता है, ठीक है। तो A L P is present in liver, लेकिन ये अदर ऑर्गन में भी प्रेजेंट होता है, जैसे लीवर में प्रेजेंट होता है, ये बोन में भी होता है, प्लेसेंटा में भी होता है और इंटेस्टाइन में भी प्रेजेंट होता है। तो ये स्पेसिफिक टेस्ट तो नहीं है लीवर के लिए, लेकिन हाँ हम इससे ये पता कर सकते हैं क्योंकि उसमें liver function test में हम बहुत सारे टेस्ट लगाते हैं, तो ये एक एंजाइम ये भी है जो कि लीवर के बारे में बताता है। It help breakdown of protein, ठीक है, ये क्या काम करता है, प्रोटीन का ब्रेकडाउन करने में हेल्प करता है। In liver A L P is released from biliary system, यानी कि एल्केलाइन फास्फेट जो है वो लीवर से, लीवर के अंदर जो है वो बिलियरी सिस्टम के द्वारा रिलीज होता है। जैसे प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था liver function test में कि, आ, ये हमारा लीवर है, ठीक है। अभी लीवर कैसा बना है, ये हमारा लीवर है, ठीक है। लीवर में दो लोब होते हैं, राइट लोब और लेफ्ट लोब। ये दोनों क्या करते हैं, यानी कि दोनों के अंदर जो सेल प्रेजेंट होती है सब हेपेटोसाइट कहते हैं। ये दोनों बाइल का प्रोडक्शन करती है। तो जब ये बाइल निकल के आता है तो ये बिलियरी सिस्टम के थ्रू आता है और ये जाता है किसके पास में, गॉल ब्लेडर के पास में, ठीक है। तो ये बाइल के थ्रू जो है वो आ रहा है इसमें और फिर ये जाता है गॉल ब्लेडर के अंदर। तो <clears throat> A L P is released from biliary system और ALP के यानी कि एल्केलाइन फॉस्फेट के आइसो एंजाइम भी होते हैं। आइसो एंजाइम कौन कौन से होते हैं? Alpha one, alpha two. Alpha two जो है वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है हीट लेबाइल और एक होता है हीट स्टेबल, प्री बीटा और गामा ALP. अल्फा वन जो है वो बिलियरी ट्रैक्ट में प्रेजेंट होता है, अल्फा टू लीवर में, और अल्फा टू जो कि हीट स्टेबल होता है वो बोन में, और प्री बीटा, प्री से हम याद रख सकते हैं कि placenta, gamma alkaline phosphate intestine में प्रेजेंट होता है। तो ये आइसो एंजाइम भी याद कर लीजिए एल्केलाइन फॉस्फेट के, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं इसकी क्लिनिकल सिग्निफिकेंस के बारे में। तो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस जो है वो एक तो फिजियोलॉजिकल पर बेस्ड है और एक है पैथोलॉजिकल पर। तो फिजियोलॉजिकल कंडीशन अगर हम देखें तो यहाँ पे चिल्ड्रन में एल्केलाइन फॉस्फेट लेवल जो है वो इंक्रीज हो सकता है। क्यों? क्योंकि ड्यू टू बोन ग्रोथ, क्योंकि बोन में हमने देखा कि हमारा एल्केलाइन फॉस्फेट प्रेजेंट होता है, तो जब बच्चे की ग्रोथ होगी तो एल्केलाइन फॉस्फेट इंक्रीज आ सकता है। प्रेगनेंसी में क्योंकि हमने देखा कि यहाँ पे प्लेजा प्लेसेंटा में भी एल्केलाइन प्रेजेंट प्रेजेंट होता है, एल्केलाइन फॉस्फेट प्रेजेंट होता है, यानी कि प्री बीटा प्रेजेंट होता है, तो प्रेगनेंसी में भी एल्केलाइन फॉस्फेट का लेवल इंक्रीज आ सकता है। पैथोलॉजिकल कंडीशन देखते हैं तो सबसे फर्स्ट है लीवर डिसीज। लीवर में प्रेजेंट होता है, लीवर की सेल इसको रिलीज करती है बिलियरी सिस्टम के थ्रू। तो अगर ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस हुआ तो उस कंडीशन में भी एल्केलाइन फॉस्फेट इंक्रीज आ सकता है। एल्केलाइन फॉस्फेट इंक्रीज क्यों आता है ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में? क्योंकि ये यहाँ से बाइल के थ्रू जो है वो आ रहा है। अगर गॉल ब्लेडर में स्टोन हुआ, ठीक है, गॉल ब्लेडर में ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, तो क्या होगा कि ये एल्केलाइन फॉस्फेट जो है वो अंदर नहीं जा सकेगा गॉल ब्लेडर के अंदर, और इसका लेवल जो है वो ब्लड में इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है। कोलियोस्टेसिस, कोलियोस्टेसिस में भी यही दिक्कत होती है कि गॉल ब्लैडर में स्टोन होने के कारण एल्केलाइन फॉस्फेट का लेवल जो है वो इंक्रीज हो सकता है। बोन डिसीज, बोन डिसीज में जैसे रिकेट्स या फिर ओस्टियोमलेशिया, इस कंडीशन में भी एल्केलाइन फॉस्फेट का लेवल जो है वो इंक्रीज देखने को मिलता है। अब देखते हैं इसकी मेथड के बारे में। तो हम यहाँ पे मेथड जो यूज़ कर रहे हैं वो है पी एन पी पी, यानी कि पैरा नाइट्रोफिनाइल फॉस्फेट। एक और मेथड होती है इसके लिए King and King method, King and King method. तो ये मेथड के नाम जो है आप सभी याद कर लें, ठीक है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रिंसिपल इसका क्या होता है कि ये हमारा क्या है, सीरम में क्या प्रेजेंट है, एल्केलाइन फॉस्फेट। ये एल्केलाइन फॉस्फेट जो है वो पैरानाइट्रोफिनाइल फॉस्फेट को हाइड्रोलाइज करता है फॉस्फेट और पैरानाइट्रोफिनाइल में, ठीक है, यह क्लियर है। एल्केलाइन फॉस्फेट पैरानाइट्रोफिनाइल फॉस्फेट को हाइड्रोलाइज करता है फॉस्फेट, यहाँ पे पी का मतलब क्या है, फॉस्फेट और फॉस्फेट और पैरानाइट्रोफिनाइल, ये यहाँ पे मैंने लिखा है पैरानाइट्रोफिनाइल में, जो कि येलो कलर का कंपाउंड होता है। उसके बाद हम इसकी एब्जॉर्बेंस को रीड कर लेते हैं। नॉर्मल वैल्यू इसकी क्या होती है, 20 टू 140 यूनिट पर लीटर, ठीक है। रिएजेंट, रिएजेंट हम क्या क्या यूज़ करते हैं इसमें, तो यहाँ पे भी दो रिएजेंट होते हैं, आर वन और are to. Are one हम यहाँ पे P N P P substrate use करते हैं और A M P buffer use करते हैं, अमाइनो मिथाइल प्रोपेनोल, ये क्या है, बफर है, ठीक है, A M P buffer use करते हैं। वर्किंग रिएजेंट कैसे बनाना है, जैसे हमने प्रीवियस में बनाया था, यानी कि SGPT में और SGOT में बनाया, सेम वैसे ही कि दोनों रिएजेंट को मिक्स करने हैं, 4 पार्ट इसका 1 पार्ट इसका, तो हमारा क्या बन जाएगा, वर्किंग रिएजेंट। प्रोसीजर में सेम हमें दो ट्यूब लेनी है, एक पे हम टेस्ट डालेंगे, एक पे हम ब्लिंक डालेंगे। वर्किंग रिएजेंट 1 1 एम एल दोनों में लेंगे। डिस्टिल वाटर हम लेंगे ट्वेंटी माइक्रोलीटर, डिस्टिल यहाँ पे वाटर आएगा ट्वेंटी माइक्रोलीटर ब्लैंक में, और सीरम हम लेंगे ट्वेंटी माइक्रोलीटर टेस्ट वाली ट्यूब में। इसको मिक्स करेंगे, इंक्यूबेट करेंगे वन मिनट के लिए और इसके एब्जॉर्बेंस को रीड कर लेंगे। तो ये हमारा एल्केलाइन फॉस्फेट भी कंप्लीट हो गया है। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो वीडियो को ये सारे जो है एंड तक देखें, क्योंकि इसमें हमने S G O T, S G P T, alkaline phosphate और गामा जी टी जो कि अब हम पढ़ने वाले हैं, तो ये सब डिटेल में पढ़े हैं। तो ये सब चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट है, इसमें कुछ भी मिस करने जैसा नहीं है। तो अगला है गामा ग्लूटेमाइल ट्रांसफरेज, जिसे हम जी जी टी भी कहते हैं। अब ये जी जी टी एंजाइम जो है वो हमारे लीवर के अंदर हाईएस्ट कंसंट्रेशन में प्रेजेंट होता है, लेकिन ये किडनी के अंदर भी प्रेजेंट होता है। लीवर में तो होता ही है, लेकिन किडनी के अंदर भी प्रेजेंट होता है। तो ये क्या काम करता है लीवर के अंदर, help to metabolize drug and eliminate toxin, ठीक है, यानी कि ड्रग को मेटाबोलाइज करने का काम और टॉक्सिन को एलिमिनेट करने का काम भी करता है। टॉक्सिन का एलिमिनेट करने से हम याद करेंगे कि प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था कि अमाइनो एसिड से एक तो ग्लूकोज बन रहा था, ठीक है, एक तो ग्लूकोज बन रहा था और एक और क्या बन रहा था, एन एच थ्री यानी कि अमोनिया। तो अब इस अमोनिया को ये यूरिया में कन्वर्ट करके किडनी के थ्रू एक्सक्रीट आउट करता है, ठीक है। तो उसमें गामा जीटी जो है वो मदद करता है टॉक्सिन को रिलीज करने में। Present in liver and kidney दोनों में प्रेजेंट होता है, ठीक है। Used to determine liver disease, liver disease को डायग्नोसिस करने के लिए हम गामा जीटी टेस्ट लगाते हैं। तो कौन कौन सी डिसीज, अल्कोहलिक लिवर डिसीज, अगर आप अल्कोहल का कंजप्शन बहुत ज़्यादा करते हो, बहुत ज़्यादा मात्रा में ड्रिंक करते हो, तो उसके कारण गामा जीटी का लेवल जो है वो इंक्रीज आ सकता है और अल्कोहलिक लिवर डिसीज आपको हो सकती है। बाइल डक्ट में ऑब्स्ट्रक्शन होने के कारण भी जीजीटी का लेवल इंक्रीज आ सकता है। सिरोसिस, अब ये सिरोसिस क्या है? सिरोसिस एक डिसीज़ है जो कि हेपेटाइटिस के कारण भी होती है। हेपेटाइटिस यानी कि वायरस के कारण होती है। और अल्कोहल कंजप्शन अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में करते हो तो उसके कारण भी सिरोसिस डिसीज़ हो सकती है। ये बहुत क्रोनिक डिसीज़ है सिरोसिस, ठीक है। बाइल डक्ट में ऑब्स्ट्रक्शन होने के कारण भी गामा जीटी का लेवल इंक्रीज आ सकता है। तो इन डिसीज़ को डायग्नोसिस करने के लिए हम गामा जीटी टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, लीवर के अंदर आती है, तो लीवर को डायग्नोसिस करने के लिए। अब देखते हैं इसकी मेथड के बारे में। यहाँ पे हम जो मेथड यूज़ में ले रहे हैं वो है एंड पॉइंट मेथड। तो इसमें क्या होता है कि जिस सीरम में जो GGT प्रेजेंट है वो एल ग्लूटामाइल ग्लाइसिन ग्लिसिन के साथ में रिएक्ट करके क्या बनाता है, L glutamyl glycine glycine plus four nitro alanine, ठीक है। फोर नाइट्रो एलिनिन जो है वो फॉर्म करता है। अब इसका नॉर्मल वैल्यू क्या होता है, ये तो हो गया इसका प्रिंसिपल। नॉर्मल वैल्यू जो है वो चाइल्ड में होता है three to thirty unit per litre, male में होता है five to thirty eight unit per litre और फीमेल में होता है five to twenty nine unit per litre, ठीक है। रिएजेंट, रिएजेंट में हम यहाँ पे दो यूज़ करते हैं, एक तो आर वन और are to. Are one में सबस्ट्रेट है जो कि है हमारा एल ग्लूटामाइल फोर नाइट्रोएलिनिन, ठीक है। एल ग्लूटामाइल, ये फोर नाइट्रोएलिनिन यहाँ पे लिखा हुआ है एल ग्लूटामाइल, अगर वहाँ पे क्लियर नहीं दिखे तो यहाँ से भी आप लिख सकते हो। Are to में बफर में एक तो मैग्नीशियम क्लोराइड होता है और एक ग्लाइसिन ग्लिसिन, ठीक है। अब हम वर्किंग रिएजेंट कैसे बनाते हैं, जैसे हमने S G O T, S G P T, alkaline phosphate में बनाया, यहाँ पे हम आर वन जो है वो लेंगे एट हंड्रेड माइक्रोलीटर और are to हम यहाँ पे लेंगे कितना, टू हंड्रेड माइक्रोलीटर। अब वहाँ पे हमने फोर हंड्रेड लिया था, फोर पार्ट लिया था और यहाँ पे हमने आठ सौ माइक्रोलीटर लिया और यहाँ पे हम टू माइक्रो टू हंड्रेड माइक्रोलीटर जो है are to ले रहे हैं, वहाँ पे हमने हंड्रेड लिया था, ठीक है। ये हमने यहाँ पे इसको मिक्स करके वर्किंग रिएजेंट हमारा बना लिया है। उसके बाद प्रोसीजर पे चलते हैं। दो ट्यूब लेनी है, एक पे टेस्ट और एक पे ब्लैंक। वर्किंग रिएजेंट हम लेंगे वन वन एम एल दोनों में। डिस्टिल वाटर हम डालेंगे हंड्रेड माइक्रोलीटर, सीरम हम लेंगे हंड्रेड माइक्रोलीटर टेस्ट वाली ट्यूब में। मिक्स करेंगे, इंक्यूबेट करेंगे वन मिनट के लिए और रीड कर लेंगे एब्जॉर्बेंस को। तो आज हमने पढ़ा लीवर एंजाइम टेस्ट के बारे में, जो कि liver function test के अंदर आता है। Liver function test हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था, जिसमें हमने लीवर, लीवर के फंक्शन और बिलीरुबिन के बारे में डिस्कस किया था। आज हमने लीवर एंजाइम टेस्ट जो कि liver function test के अंदर आते हैं, उसमें हमने S G O T, S G P T, alkaline phosphate और गामा जीटी के बारे में पढ़ा। तो अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे liver function test के एल्बुमिन और प्रोटीन के बारे में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।